अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम देखने जाएंगे कि जब हम किताबें लेते हैं दो से चार साल तक के बच्चों के लिए तो उन किताबों के क्या इंपॉर्टेंट Contextual Attribute होते हैं जो कि हमें देखने चाहिए और जो बहुत ज़रूरी होते हैं। उनमें सबसे अहम दो चीज़ें हैं। सबसे पहले उन किताबों के जो विजुअल कैरेक्टर्स बने हुए हैं वो कैसे हैं और वो कैरेक्टर अगर Personified Character हैं तो उन्हें कैसा होना चाहिए। सो, इसके अंदर जो भी हमने कंटेंट इस्तेमाल किया है उसका रेफरेंस नीचे मौजूद है और हम इसको अब शुरू करते हैं। सो, इस टॉपिक के अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो तस्वीरें, वो कहानियाँ बच्चों को अट्रैक्ट करती हैं विजुअली, जो ब्राइट कलर्स में बनाई गई हों और उसके अंदर विजुअल कैरेक्टर्स के अंदर ऐसे अट्रैक्टिव, कंट्रास्टिंग और ब्राइट कलर्स मौजूद हैं जो बच्चों की आँखों को कैच कर सकें। नंबर टू, उन कैरेक्टर्स की जो लाइंस हैं वो डायनामिक हों, वो प्लेन हों जिसको बच्चे अंडरस्टैंड कर सकें। और इससे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि उन कैरेक्टर्स को इस तरीके से बनाया गया हो कि बच्चों के अंदर एस्थेटिक सेंसिटिविटी डेवलप हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि एस्थेटिक सेंसिटिविटी क्या होती है। सो आपके सामने मौजूद है good and bad, beautiful and ugly and right and wrong. So ये एस्थेटिक सेंसिटिविटी है जो कैरेक्टर्स की फीलिंग्स और थॉट्स को बच्चा देखते हुए डिफ्रेंशिएट कर सके अच्छे और बुरे में, खूबसूरत और वो चीज़ें जो खूबसूरत नहीं हैं, सही और गलत में, और उन्हें अपने आप से रिलेट कर सके। सो ये क्यों कर मुमकिन होगा कि बच्चे उन फीलिंग्स को कैसे समझ सकेंगे? ये तभी मुमकिन हो सकेगा कि उन कैरेक्टर्स के अंदर जो फीलिंग्स बताई गई हैं बच्चा उसे अपने आप को रिलेट कर सके, दो से चार साल तक की उम्र के बच्चों के एज के मुताबिक हो और बच्चा उन फीलिंग को आराम से समझ सके। इसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि कैरेक्टर को इस तरीके से दिखाया जाए, ऐसे रंग इस्तेमाल किए जाएं जिनको बच्चा देख के खुशी का एहसास हो, जिसको वो बार बार देखना चाहे और वो इतने अट्रैक्टिव हों कि वो कहानी को पढ़ता चला जाए और उस कैरेक्टर से अपने आप को मैच करना शुरू करे और आइडेंटिफाई करे उसकी क्वालिटीज़ को अपने अंदर या अपने बहन भाइयों और दोस्तों के अंदर। आ, अगर कैरेक्टर के अंदर कोई कॉन्फ्लिक्ट मौजूद है तो उस कॉन्फ्लिक्ट को डिस्क्राइब करने के लिए आपको कलर्स और लाइंस और आ, बाकी कैरेक्टर्स इंतहाई सेंसिबली इस्तेमाल करने हैं ताकि बच्चा उस प्लॉट को समझ सके, उस सर्कमस्टेंसेस को समझ सके जिसके अंदर वो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है। आप याद रखिए कि ये किताबें दो से चार साल तक के बच्चे के लिए हैं। अब आप जब कैरेक्टर्स ऐसी किताबों के लिए चूज़ कर रहे होते हैं तो हमें ये किताबों में देखना है कि वो कैरेक्टर इतनी फ़ाइन डिटेल के साथ बनाया गया हो, इतनी खूबसूरत तरीके से बनाया गया हो कि बच्चा उसे अपने आप से रिलेट करता है और वो उस कैरेक्टर के साथ जीता है, उस कैरेक्टर के साथ अपना थॉट का सफ़र चलाता है। सो वो कैरेक्टर सुपर सुपरफिशियली या वो कैरेक्टर जो है इस तरीके से नहीं डेवलप करना चाहिए कि वो क्लियर ही ना हो या वो अनसीरियस लग रहा हो या उसके एस्थेटिक्स में या उसके डिज़ाइन में कोई ना कोई कमी मौजूद हो। सो, ये कैसे मुमकिन है कि बच्चे ऐसे कैरेक्टर्स को देखेंगे और कैसे इन कैरेक्टर्स से सीखेंगे? ये तभी मुमकिन है कि कैरेक्टर इतने अच्छे तरीके से ड्रॉ किए गए हों, उनमें कलर्स, लाइंस, उनकी डायमेंशन, उनके अंदर इतनी कंसिस्टेंसी हो कि बच्चा जो है एंथुजियास्टिक हो, उसे कॉम्प्रिहेंड कर सके और उसके साथ अपने आप को तरीके के साथ रिलेट कर सके। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि हमारे पास विजुअल कैरेक्टर में कौन से ऐसे कैरेक्टर हैं जिसके साथ ना सिर्फ बच्चा रिलेट कर सकता है बल्कि बच्चा एंजॉय कर सकता है। उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका है Personified Characters का। ये वो कैरेक्टर्स होते हैं जो कि इंसान या ह्यूमंस तो नहीं होते, लेकिन हम उन कैरेक्टर्स को ह्यूमंस की फीलिंग्स और थॉट्स के साथ बच्चों की किताबों में रिप्रेजेंट करते हैं। सो, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बच्चा उसको देख के एंजॉय करे और उससे अपने आप को रिलेट कर सके। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि जब हम ये कैरेक्टर ड्रॉ करते हैं या ये कैरेक्टर हम बना रहे होते हैं, एक ऑथर बना रहा होता है, तो उसको इन सवालों के जवाब सामने रखते हुए इस कैरेक्टर को ड्रॉ करने चाहिए। कौन से सवाल जो बच्चा पूछ सकता है, जो बच्चे के जहन में आ सकते हैं। कौन सी ऐसी फीलिंग जिसे बच्चा देख के खुश हो सकता है, एंजॉय कर सकता है, सरप्राइज हो सकता है, कहकहा मार सकता है। और वो कैरेक्टर इतना इंटरेस्टिंग होना चाहिए कि बच्चा पहले सफ़े से लेके आखिरी सफ़े तक उस Personified Character के साथ ट्रैवल कर सके, उसके साथ वो सफ़र तय कर सके, उस फीलिंग को समझ सके। अब सबसे अहम चीज़ ये आती है कि आप Personified Character में कुछ फीलिंग बताने की कोशिश कर रहे हैं और वो फीलिंग ऐसी फीलिंग हो जो बच्चे से रिलेट ही ना होती हो, जो दो से चार साल तक का है, तो वो जो भी उस कैरेक्टर की थॉट्स हैं, उस कैरेक्टर की फीलिंग्स हैं, उस कैरेक्टर का बिहेवियर है, एक्शन है, वो दो से चार साल तक के बच्चे के बिहेवियर, एक्शन, थॉट्स और फीलिंग से ही रिलेट होना चाहिए, उसकी उम्र के मुताबिक होना चाहिए। वो थॉट्स, वो फीलिंग्स, वो एक्शन, वो बिहेवियर जो बच्चा खुद करता है। अदरवाइज़ अगर वो थॉट्स और फीलिंग एडल्ट की एज की होंगी तो बच्चा उसे कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकेगा, उससे अपना रिलेशनशिप बिल्डिंग नहीं कर सकेगा और वो उस किताब को शुरू से लेके आखिर तक बार बार इंजॉय नहीं कर सकेगा। सो, और क्या कैरेक्टर्स हो सकते हैं जो कंटेक्सचुअल कैरेक्टर्स हैं दो से चार साल के बच्चों के लिए, वो हम आने वाली स्लाइड्स में देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।